हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education point में। तो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है सामान्य विज्ञान से संबंधित, जो आपकी किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। पहला प्रश्न, कार्बोहाइड्रेट का पाचन किस अंग से प्रारंभ होता है? मुख से, ग्रसनी से, आमाशय से, छोटी आंत से। तो देखो, कार्बोहाइड्रेट का पाचन किस अंग से प्रारंभ होता है? तो वो हो जाएगा अपने ऑप्शन नंबर ए, मुख से। ठीक है, और आमाशय का पाचन, आमाशय में पाचन होता है प्रोटीन का। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो, मिलेटोनिन नामक हार्मोन कौन सी ग्रंथि स्रावित करती है? थाइमस ग्रंथि, पीनियल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि। तो देखो, मिलेटोनिन नामक हार्मोन ये कौन सी ग्रंथि स्रावित करती है? तो ये है ऑप्शन नंबर बी, पीनियल ग्रंथि। ठीक है, थाइमस ग्रंथि से थाइमोसिन हार्मोन स्रावित होता है और थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन हार्मोन स्रावित होता है। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन, रक्त का पीएच मान कितना होता है? छः पॉइंट चार, सात पॉइंट चार, आठ और नौ पॉइंट चार। तो देखो, रक्त का पीएच मान ये कितना होता है? ऑप्शन नंबर बी, सात पॉइंट चार। रक्त जो होता है, मानव रक्त, वो हल्का क्षारीय होता है। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? सौ दिन, एक सत्तर दिन, पाँच दिन, एक सौ बीस दिन। तो देखो, आरबीसी का जीवन काल, इसमें कौन सा ऑप्शन होगा अपना? ऑप्शन नंबर डी, एक सौ बीस दिन। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच, शरीर में प्रतिरक्षा प्रदान करती हैं आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट और लिम्फोसाइट। तो देखो, प्रतिरक्षा प्रदान कौन करती हैं? तो ये है अपने ऑप्शन नंबर बी, डब्ल्यूबीसी, जिन्हें श्वेत रक्त कणिका भी कहते हैं। ठीक है, और ये प्लेटलेट है, ये रक्त का थक्का जमाने में सहायक है। ठीक है, अगर थक्का जमाने की बात है तो प्लेटलेट, और अगर प्रतिरक्षा कौन प्रदान करती है तो वो है अपने डब्ल्यूबीसी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण करता है सेरिब्रम, डाइसेफेलॉन, मेरुरज्जु, मध्य मस्तिष्क। तो देखो, प्रतिरक्षी क्रियाओं का, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कौन करता है? ऑप्शन नंबर सी, मेरुरज्जु। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सात, हृदय का पेसमेकर कहते हैं SA node, AV node, His bundle, Purkinje तंतु। तो देखो, हृदय का पेसमेकर ये कहते हैं एसए नोड को। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, एसए नोड को हृदय का पेसमेकर कहते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परावर्तन के सिद्धांत पर, अपवर्तन के सिद्धांत पर, विवर्तन या ध्रुवण। ठीक है, तो स्टेथोस्कोप ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यह है ऑप्शन नंबर ए, परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ, रक्त को हृदय से दूर ले जाने का कार्य कौन करती है? धमनियाँ, शिराएँ, केशिकाएँ, डब्ल्यूबीसी। तो देखो हृदय से दूर ले जाने की बात हो रही है, ठीक है, और दूर ले जाने का कार्य कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए धमनियाँ, जिनमें धमनियों में क्या होता है? शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है, ठीक है, और ये हृदय से दूर जाता है। और शिराएं जो होती है वो हृदय की तरफ लेके आती है रक्त को, ठीक है, और डब्ल्यूबीसी जो आपको बताया गया है कि वो प्रतिरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? पाँच, चार, तीन, दो। तो देखो हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? वो है ऑप्शन नंबर बी चार कोष्ठक, ठीक है। दो तो अलिंद होते हैं, जो दायां अलिंद और बायां अलिंद, प्लस दो निलय होते हैं, दायां निलय तथा बायां निलय, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ग्यारह, रक्त का थक्का बनाने का कार्य कौन करता है? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट और मोनोसाइट, ठीक है। तो देखो थक्का जमाने का काम कौन करता है? तो देखो इसमें ऑप्शन हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर सी प्लेटलेट, ठीक है। डब्ल्यूबीसी ये क्या कार्य करती है? ये प्रतिरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बारह, ध्वनि का संचरण नहीं हो सकता है ठोस में, द्रव में, गैस में या निर्वात में। तो देखो ध्वनि का जो संचरण होता है वो ठोस, द्रव तथा गैस तीनों में होता है, और ध्वनि का संचरण निर्वात में नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है जो कि ठोस, द्रव या गैस किसी में भी हो सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, कौन सा रक्त समूह सार्वत्रिक रक्तदाता होता है? रक्त समूह ए, रक्त समूह बी, रक्त समूह ए बी, रक्त समूह ओ। तो देखो सार्वत्रिक रक्तदाता जो सभी को दे सकता है, ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रक्त समूह ओ। और ए बी एक ये सार्वत्रिक ग्राही होता है, लेकिन सभी से ग्रहण कर सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौदह, गिलास के पेंदे पे रखा सिक्का किस कारण से ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है? अपवर्तन के कारण, विवर्तन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण और व्यतिकरण के कारण। तो देखो गिलास के ऊपर रखा सिक्का किस कारण ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, ठीक है। देखो यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर किसी भी उदाहरण में कोई चीज़ ऊपर उठी हुई दिखाई दे रही है या मुड़ी हुई दिखाई दे रही है तो उसमें अपना हो जाएगा अपवर्तन, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो देखो अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह, हीरे का चमकना उदाहरण है विवर्तन का, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का, अपवर्तन का और व्यतिकरण का। तो देखो हीरे का चमकना, किसी भी चीज़ का चमकना ज़्यादातर किसमें आता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन में, और इसमें भी हीरे का चमकना कौन सा ऑप्शन होगा? पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलह, कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? लाइसोसोम को, केंद्रक को, गोल्जी काय को, तारक काय को। तो देखो आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए लाइसोसोम को, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्रह, केंद्रक की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, बेंदा ने और पोर्टर ने। तो देखो केंद्रक की खोज किसने की? वो है option number B Robert Brown ने। और रॉबर्ट हुक ने कौन सी कोशिका की खोज की थी? ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अट्ठारह, अनुवांशिकी के जनक कहते हैं बेटसन को, जॉन मेंडल को, हुक को, अल्टमैन को। तो देखो अनुवांशिकी का जनक कहते हैं वो है अपने option number B John Mendel को। और अनुवांशिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो वो है बेटसन को। ठीक है, तो यहाँ जनक की बात हो रही है तो अपना correct answer option number B. और अगर अनुवांशिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया यह प्रश्न आए तो ऑप्शन नंबर हो गया अपना ए बेटसन। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उन्नीस, नीले लिटमस पत्र को लाल करने का कार्य कौन करता है? अम्ल द्वारा, क्षार द्वारा, लवण द्वारा या कोई नहीं? तो देखो इसमें आपको एक ट्रिक याद रखनी है कि अनिल, अनिल, ठीक है, अनिल से ऐ से अम्ल, नी से नीला और ल से लाल। अगर नीला लिटमस पत्र लाल हो रहा है तो वह है अम्ल। ठीक है, या देखो नीला लिटमस पत्र लाल हो रहा है तो वह कौन सा होगा अपने ऑप्शन नंबर ए अम्ल द्वारा। और अगर इसका अपोजिट आ जाए तो वो क्षार द्वारा। ये ट्रिक से आपको याद रखना, नाम रखना है एक याद, अनिल, ऐसे अम्ल, नी से नीला और ल से लाल। नीले लिटमस पत्र को लाल करने का कार्य करता है अम्ल। ठीक है, और अगर उल्टा आ जाए कि लाल लिटमस पत्र को नीला कौन करता है तो वो है अपने ऑप्शन नंबर बी क्षार। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बीस, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए कौन से पौधे का चयन किया? आम का, गुड़हल का, मटर का, कटहल का। तो देखो मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए कौन सा पौधा चयन किया? ऑप्शन नंबर सी मटर के पौधे का चयन किया। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्कीस, कुछ जंतु भूकंप से पहले कौन सी ध्वनि तरंगें उत्पन्न करती हैं? श्रव्य, अपश्रव्य ध्वनि, पराश्रव्य ध्वनि और उपरोक्त सभी। तो देखो कुछ जंतु जो भूकंप आता है उससे पहले कौन सी तरंगें उत्पन्न करते हैं? तो अपश्रव्य तरंग, ठीक है, जिनकी आवृत्ति बहुत ही कम होती है। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बाईस, अभिसारी दर्पण के नाम से जाना जाता है? अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण और उपरोक्त सभी। ठीक है, तो अभिसारी दर्पण के नाम से जाना जाता है अवतल दर्पण। ठीक है, अवतल दर्पण। और अगर लेंस में पूछे अभिसारी लेंस तो उत्तल लेंस। ठीक है, उत्तल लेंस, उत्तल लेंस या अवतल दर्पण, इनको अभिसारी दर्पण के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेईस, अपसारी दर्पण के नाम से जाना जाता है तो इसमें होगा अपना उत्तल दर्पण या अवतल लेंस।
ठीक है, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर चौबीस, दर्पण किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अपवर्तन के, परावर्तन के, विवर्तन के, व्यतिकरण के। तो देखो दर्पण किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसमें होगा अपना correct answer option number B, दर्पण परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर पच्चीस, बल का एसआई मात्रक है न्यूटन, डाइन, पाउंडल, जूल। तो देखो बल का एसआई मात्रक है ऑप्शन नंबर ए न्यूटन। ठीक है, और एक न्यूटन में, एक न्यूटन में दस की घात पाँच डाइन होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर छब्बीस, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या है? जूल, वोल्ट, एम्पियर, मीटर। तो देखो विभवांतर या विभव का मात्रक होता है ऑप्शन नंबर बी वोल्ट। ठीक है, और विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर। ठीक है, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर ग्यारह, सॉरी सत्ताईस, आधुनिक आवर्त सारणी के जनक हैं मेंडलीफ, मोजले, रॉबर्टसन, मेंडल। तो देखो आधुनिक आवर्त सारणी इसके जनक कौन है? तो वो है अपने ऑप्शन नंबर बी मोजले। ठीक है, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर अट्ठाईस, ऐसे सेल जो एक बार प्रयोग में लाने के बाद बेकार हो जाते हैं, प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, तृतीयक सेल, उपरोक्त सभी। तो देखो ऐसे सेल जो एक बार उपयोग में लाने के बाद बेकार हो जाते हैं उन्हें कहते हैं हम प्राथमिक सेल। ठीक है, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर उनतीस, प्रकाश की चाल तीन इंटू दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है, ठोस में, द्रव में, गैस में या निर्वात में? तो देखो प्रकाश की चाल तीन इंटू दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड किसमें होती है? तो वो है ऑप्शन नंबर डी निर्वात में। देखो प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकता है लेकिन ध्वनि निर्वात में गमन नहीं कर सकती, ये बात ध्यान रखनी है आपको। ठीक है, अगला प्रश्न, एक न्यूटन किसके बराबर होता है? दस की घात पाँच डाइन, दस की घात आठ डाइन, दस की घात तीन डाइन, दस की घात दो डाइन। तो देखो एक न्यूटन होता है दस की घात पाँच डाइन। ठीक है, अगला प्रश्न प्रश्न नंबर इकतीस, किस विटामिन की कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं जम पाता है? Vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. तो रक्त का थक्का नहीं जम पाता है वो है विटामिन डी के के कारण। ठीक है, option number D correct answer होगा, विटामिन के के कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं जम पाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, हीमोग्लोबिन का एक अणु एफी के कितने अणुओं को जोड़ता है?
एक अणु को, दो अणु को, तीन अणु को, चार अणु को। तो देखो हीमोग्लोबिन का जो एक अणु होता है वो एफ के या जो लोहा तत्व होता है उसके चार अणुओं को जोड़ता है, ठीक है। और इसी प्रकार इसी से चार ऑक्सीजन के अणु भी परिवहन होते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तैंतीस, किस विटामिन की कमी से हड्डियों कमजोर हो जाती हैं? Vitamin B, vitamin C, vitamin A, vitamin D. तो देखो हड्डियां कमजोर होती है vitamin D, option number D correct answer हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौंतीस, आरबीसी का कब्रिस्तान कहते हैं लिम्फोसाइट को, मोनोसाइट को, प्लीहा को या अस्थि मज्जा को। तो देखो आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर सी प्लीहा को, और प्लीहा को ही ब्लड बैंक भी कहा जाता है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न, एक एचपी में कितने वाट शक्ति होती है? सात सौ नब्बे वाट, सात सौ छियालीस वाट, आठ सौ छियालीस वाट, आठ सौ नब्बे वाट। तो देखो एक एचपी में होती है सात सौ छियालीस वाट, ठीक है। Option number B correct answer हो जाएगा इसमें। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप नहीं है? हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन और चारकोल। तो देखो कार्बन का जो क्रिस्टलीय अपरूप है वो है हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन, ठीक है। Option number D correct answer हो जाएगा, चारकोल कार्बन का क्रिस्टलीय अपरूप नहीं है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सैंतीस, पेंसिल के निर्माण हेतु उपयोगी हैं कोक, चारकोल, फुलरीन, ग्रेफाइट। तो देखो पेंसिल का निर्माण किया जाता है ऑप्शन नंबर डी ग्रेफाइट से, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अड़तीस, मानव शरीर उष्मा का होता है सुचालक, कुचालक, अर्धचालक या उपरोक्त सभी। तो देखो मानव शरीर उष्मा का होता है वो है ऑप्शन नंबर बी कुचालक, ठीक है। और मानव शरीर विद्युत का सुचालक होता है, ये बात ध्यान रखनी है, मानव शरीर विद्युत का सुचालक होता है तथा उष्मा का कुचालक होता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उनचालीस, उष्मा संचरण की सबसे तेज विधि है चालन, संवहन, विकिरण या कोई नहीं। तो उष्मा संचरण की सबसे तेज विधि की बात हो रही है तो वो है अपने ऑप्शन नंबर डी विकिरण, ठीक है। और सूर्य का जो प्रकाश है वो पृथ्वी पर विकिरण विधि द्वारा ही पहुंचता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चालीस, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी, बेरी बेरी, स्कर्वी, रिकेट्स। तो देखो विटामिन ए की कमी से होता है ऑप्शन नंबर ए रतौंधी, ठीक है। और विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी, सी की कमी से स्कर्वी और डी की कमी से होता है रिकेट्स रोग, ठीक है। इनको क्रम से याद रखना है आपको। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर इकतालीस, कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है? वसा में घुलनशील ए, बी, डी और ई, कौन सा विटामिन नहीं है? तो देखो विटामिन बी व सी, विटामिन बी और विटामिन सी, ध्यान रखना ये दोनों जल में घुलनशील विटामिन है, ठीक है। बाकी सभी विटामिन वसा में घुलनशील है, लेकिन विटामिन बी और विटामिन सी है जल में घुलनशील। तो देखो वसा में घुलनशील कौन सा नहीं है, तो विटामिन इसमें बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये जल में घुलनशील है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बयालीस, सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने, रॉबर्ट ब्राउन ने, ल्यूवेनहॉक ने, डी डुवे ने। तो देखो सर्वप्रथम जीवित कोशिका की बात हो रही है, ठीक है, तो इसमें होगा ऑप्शन नंबर सी ल्यूवेनहॉक ने। और अगर सर्वप्रथम कोशिका की खोज, खोज किसने की? रॉबर्ट हुक ने, लेकिन ये जो कोशिका की खोज हुई थी वो मृत कोशिका थी, ठीक है। अगर मृत कोशिका की बात आए तो रॉबर्ट हुक, और जीवित कोशिका की बात आए तो ल्यूवेनहॉक, और रॉबर्ट ब्राउन इसने केंद्र की खोज की थी। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तिरालीस, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को कौन सा लेंस लगाया जाता है? अवतल लेंस, उत्तल लेंस, द्विफोकसी लेंस या कोई नहीं। तो देखो निकट दृष्टि दोष, इसमें याद रखना कि निकट दृष्टि तो है लेकिन इसमें दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है, ठीक है। और दूर की वस्तु स्पष्ट देखने के लिए कौन सा लेंस लग, तो इसमें अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अवतल लेंस, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौवालीस, लेंस की क्षमता का मात्रक है एम्पियर, वोल्ट, डायोप्टर या वेबर। तो देखो लेंस की क्षमता का मात्रक है ऑप्शन नंबर सी डायोप्टर, ठीक है। और एम्पियर किसका मात्रक है? विद्युत धारा का मात्रक है। वोल्ट ये विभव का मात्रक है या विभवांतर का, ठीक है। और वेबर किसका मात्रक है? तो ये चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक है, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पैंतालीस, पीएच स्केल की खोज सर्वप्रथम किसने की? रोंटजन ने, सोरेनसन ने, वाटसन ने, क्लाइव ने। तो देखो पीएच स्केल की खोज की ऑप्शन नंबर बी सोरेनसन ने, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छियालीस, मनुष्य में रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की, तीन प्रकार की, चार प्रकार की और पांच प्रकार की। तो देखो मनुष्य में रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती है? ऑप्शन नंबर बी तीन प्रकार की, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सैंतालीस, ओजोन परत हमारी रक्षा करती है एक्स किरणों से, गामा किरणों से, रेडियो किरणों से या पराबैंगनी किरणों से। तो देखो ओजोन परत हमारी किससे रक्षा करती है? ऑप्शन नंबर डी पराबैंगनी किरणों से, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अड़तालीस, गतिज ऊर्जा तथा स्थितिज ऊर्जा के योग को कहते हैं विद्युत ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, जल ऊर्जा। तो देखो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा इन दोनों के योग को क्या कहते हैं? इनको इनके योग को कहते हैं ऑप्शन नंबर बी यांत्रिक ऊर्जा, ठीक है।
अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उनपचास, मानव शरीर का निर्माण करने वाली इकाई है कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन। तो देखो शरीर का निर्माण करने वाली इकाई ये है ऑप्शन नंबर सी प्रोटीन, या प्रोटीन है, ठीक है। और ये ऊर्जा प्रदान करने वाले कार्बोहाइड्रेट तथा वसा, ये क्या करते हैं? ऊर्जा प्रदान करते हैं, ठीक है। ऊर्जा प्रदान करने का कार्य करते हैं कार्बोहाइड्रेट तथा वसा, और शरीर का निर्माण करने का काम करता है प्रोटीन, ठीक है। अगला प्रश्न और आज का अंतिम प्रश्न, गुणसूत्र का नामकरण किसने किया? स्ट्रासबर्गर ने, वाल्डेयर ने, विलियमसन ने, रॉबर्टसन ने। तो देखो गुणसूत्र का नामकरण किया है वो है अपने ऑप्शन नंबर बी वाल्डेयर ने। और अगर पूछा जाए कि गुणसूत्र की खोज किसने की, तो वो है ऑप्शन नंबर ए स्ट्रासबर्गर ने, ठीक है। स्ट्रासबर्गर ने खोज की तथा नामकरण किया वाल्डेयर ने। तो ये रहा अपना आज का वीडियो जिसमें हमने सामान्य विज्ञान से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात की है। और अगर हम आपके लिए इसी प्रकार का बेहतरीन वीडियो और लेके आने वाले हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे इसी प्रकार का वीडियो और देखने।